वक्ति का प्रभाव दिखाई दे रहा है जिसके कारण भगवान मिले हैं अजुद्या कांड में तो साक्षाद प्रवाण है कि भरत जैसे भक्त जो कहते हैं अर्थ न धर्म न काम रुचि गति न चहों निर्वान जनम जनम रती राम पद यही बरदान ना उन्होंने तो चारों का त्याग किया अर्थ धर्म काम और मोक्ष उन्होंने का एक भगवान का चरणारविंद मिल गया तो सब कुछ अपने आप मिल जाएगा है इनको मागने की जरूरती नहीं क्यों भगवान के चरणारविंद मिल गए तो अर्थ भी मिलेगा दर्म भी काम भी और मुक्ष भी एक ही साधे सबसदें और सबसाधें सब जाएं इसलिए ये भक्ति की पराकाष्था है कि मुझे भगवान का चरण चाहिए देखे बिन रगुनात पद जिये की जरनी न जाए भगवान ने का कि मैं चरणों में हमेशा हमेशा के लिए कैसे अस्थान दूँ तुमें इसका मतलब है क्या मैं भरत तुमको अपने साथ ले जाओं जब तुम मेरे चरण ही मांग रहे हो चरणों में जगए मांग रहे हो तो क्या मैं साथ ले जाओं ये संभाव नहीं है इसलिए चरण नहीं चरण पादुका लेकर जाओ मेरी आग्या है आयुद्या जाओ प्रभुकरी कृपा प्रभुकरी कृपा पावरी देरी सादर भरत सीसदर लेनी बगवान नहीं का ये चरण पादुका ले जाओ और आयुद्या जाओ भरत जी ने किसी भी प्रकार की कोई टिपनी नहीं की कोई तरक नहीं किया ठीक है प्रभुकरी जैसी आप किया गया और पादुकाओं को सादर भरत सीसदर ली है जो भक्ति करते हैं वो तरक नहीं करते हैं जादा और भगजवत संबंधि तरक तो करते ही नहीं है जो भक्ति करते ही सांसारिक तरक करेंगे वो एक अलग बात है लेकिन धर्म संबंधि अध्यात on security प्रम्पराओं में कोई तरक नहीं करते हैं सहज ही सुईकार कर लेते हैं उन्हीं को भक्त कहते हैं कि साधर भरत सीसधर लीनी आजकल विडमना इसी बात की है कि लोग धर्म संबंधी विवस्थाओं पर ना जाने कितने प्रकार का एक ऐसा माहौल उपेक्षित भाव लेकर के ऐसा माहौल तयार कर देते हैं कि ऐसा लगता है कि वो चेलेंज कर रहे हैं कि भक्ती है ही नहीं और भगवान यहीं नहीं ऐसा माहौल बना रहे हैं लोग कि ना तो भक्ती है ना भगवान है मैं एक बात कहना चाहता हूँ वो निश्चित रूप से बाम मारगी है वो निश्चित रूप से अधोगती को प्राप्त होंगे बोलो होंगे किनी अधम है और सबसे बड़ी भूल कर रहे हैं भरत कैसी निश्ठा शर्दा होनी चाहिए इसलिए तरक नहीं करना है आपको शर्दा पुरुवक भरत जैसी परंपरा से जुड़ना है और वगवान के कारिकों करने के लिए आपको उत्साहित होना है उत्सुक होना है और प्रवु की आज्या को शुरोधारी करना है ये चरणपाद का शुरोधारी करना प्रवु की आज्या को शुरोधारी करना है देव की वस्देव ने भी भगवान को शुरोधारी किया था वस्देव जी ने सिर्पर रखा था ना का रखा था शिर्पर रखा था यमना पार कर गए जितनी समस्याएं आतीं गई वो सब दूर होतीं गई लक्ष को प्राप्त किया भरत जी ने भी भगवान के चरण पादुकाओं को क्योंकि भगवान के चरण तो जा रहे हैं कहां अरंड अभ्यारंड में लेकिन आग्या हुए है कि बापस अयुद्या जाओ भरत जी तो चरण पादुका लेकर अयुद्या बापस चले गए अब एक भक्त मिला उसने भी चरण में ही एक ऐसी युक्ती खोज ली कि चरण तो नहीं मिलेंगे उसने कहा कि चरण धूल भी नहीं मिलेगी लेकिन कुछ ना कुछ चरण का मिल ही जाएगा अरंड का अंड में क्यों भई चरण भी नहीं मिलेंगे क्यों चरणों में तो महत्माओं ने कब्जा कर लिया है पद राजीव बरन नहीं जाएगी पद राजीव नहीं जाएगी मुनि मरमधों को बसे जिनमाही पद राजीव बरन नहीं जाएगी मुनि मन मधुप बसे जिनमाही हम तो अधम हैं सडा मांस खाने वाले अरंड कंड के एक जीवने का अधा मूह मैं मुझे तो अधिकारी नहीं है कि चरणों में जगह मिले है कहां मिलेगी तो का रज बोले रज नहीं मिलेगी क्यों अहिल्या ने ले ली और केवट ने धोके पी ली रज बची कहां है रज तो बची नहीं कि जो बची थी वो केवट ने गंगा के तट पर धोके पी फिर क्या मिलेगा उसने नेत्रबंद किये का बस एक ही जगे खाली है क्या आंगे परागी दृफटि देखा सुमरत राम चरण चिन रेठा रेखाएं खाली हैं बस उनी में थोड़ी शी जगे मिले जाएं देखो यह चिंतन है उसका ध्यान इसलिए तो मैं रेखाओं पर किसका ध्यान जाता है लेकिन उसका ध्यान गया कि अभी रेखाओं में जगे खाली है थोड़ी गुंजाइस बची है देखो अगर तुम पूरी तरह से भगवान के प्रति समर्पित हो जाओ ना तो भगवान के यहां कुछ ना कुछ गुंजाइस निकल आएगी तुम्हारे लिए कुछ ना कुछ गुझायश निकलेगी जगए मिलेगी ऐसी बात नहीं के जगए मिलेगी नहीं बोलो गेदरा जटाईू को मिल गई जगए के नहीं सुम्रत राम्चरणचन रेखा यह अरण कांड है यह भी तो भगवान का भक्त है भरत जी भी भक्त हैं हर कांड में भक्त है मैंने क्या का बालकांड से ले करके बालकांड में ब्यापक ब्रह्म नरण्यन निर्गुन विगत विनोद सोज प्रेम भगतिवस कोशल्या की गोड महरानी कोशल्याक जी के जीवन में भक्ती है तबी तो भगवान उनकी गोड में कि बालकांड ईए क्वान चांड रों है कि बहुत प्रमान हैं भक्ती के बालकांड में हुआ बहुत प्रमान हैं ओ लेकिन भरत जी महाराज तो भक्ति की पराकाश्ठा पर है अरन कांड में अभीरल भगति मांग भर अभीरल भगति मांग निजिकर की नीराम अभीरल भक्ति अरन कांड में गीदराजी को मिल गई अभीरल भक्ति जीव ब्रह्म से और ब्रह्म जीव से कभी बिलग नहीं हो शकता है दौनों एक ही साथ एक छण भी अलग नहीं होंगे यह अभीरल भक्ति है निरंतरता बनी रहेगी अलग होई नहीं सकते हैं इसको अभीरल भक्ति कहती है अभीरल भक्ति सब को नहीं मिल सकती है प्यारे अविरल वक्ती तो उसे मिलती है जिसे भगवान स्वेहम देते हैं कि हम दे रहें अधिकारी हो इसके तुम मैं दे रहा हूँ गिदराजी ने कहा कि मुझे कुछ भी नहीं चाहिए देना हो यदि आप दे सकते हैं बैसे आप देते नहीं है यह अविरल भक्ति अगर आप दे रहे हैं तो आप दे दीजिए मुझे भगवान ने कहा कि मैं अवश्य ही दूँगा भगवान ने अविरल भक्ति दी अविरल भक्ति का मतलब है भगवान ने कहा कि अब तुम भगवान बन रहे हो गीद देह तज धर हरी रूपा संक चक्र गदा पद्म लेकर के गीद के शरीर से भगवान विष्णु प्रगट हो गए बोलिये विष्णु भगवान की उसी समय प्रगट हो गए शाब गीद देह तज धर हरी रूपा हरी मानी विष्णु विष्णु अगवान प्रगट हो गए बोलो ऐसी भक्ति और ऐसी मुक्ति और इतनी बड़ी शक्ति कहां दिखाई दे रही है महराज दश्रत जिन्होंने इतनी भक्ति किये इतनी भक्ति किये है कि उस ब्रम को निर्गुन ब्रम को शगुन वन करके आना पड़ा लेकिन मृत्तु के समय तो राम राम कह राम कह राम राम कह राम तन पर हरी रगवर विरे राओ गए सुर्धाम वो बैकुन्ठ नहीं गए कहां गए स्वर्ग गए जहां देवता निवाश करते हैं, राओ गए सुर्धाम, लेकिन गीदराज जी अभीरल भक्ति प्राप्त किये और कहां गीद गए हुरी धाम, अभीरल भक्ति मांगवर गीद गए हुरी धाम, तैंकी क्रिया जतो चितने जकर कीनी राम, अंतिम क्रिया राम जी को महराज दसरत की करनी चाहिए थी, लेकिन अंतिम क्रिया जतायू की, रामा उतार में अपने हाथ से एक ही प्रमान मिलाए, प्रभु राम ने यदि अंतिम क्रिया की है, नारायन ने नर लीला करके यदि अंतिम क्रिया की है, तो केवल गीदराज जता संस्कार की परंपरा है सनातन संस्कृतिमें बोलो है कि नहीं और कौन करता है पुत्र करता है अन्दिम क्रिया पुत्र करता है और बो जब नरलीला की उस ब्रम ने तो किस संस्कृति में पैदा हुए थे गिदर ה आरे वो नारायन जो ब्रह्म है नारायन वो नर लीना कर रहा है मानों संस्कृति में जन्म ले रहा है लेकिन खग संस्कृति में जन्म लेने वाला अधम जाती है वो खग में भी गीद अधम है लेकिन भगवान नारायन स्वेम नर्वन करके उस अधम पक्षी की अंतिम क्रिय कर रहें और पक्षी मान के नहीं कर रहे हैं पिता बना के कर रहे हैं पिता मान के मोरे जान तात कचुक दिन जीजे तात मानी होता है पिता भाई मानी भाई भाई भी होता है और पिता भी होता है पिता और सीता जी ने भी कहा कि आप मेरे पिता हैं क्योंकि आपने विपत्तिक काल में मुझे पुत्री बनाया है सीते पुत्री करस जनित्राशा करी हों जा तु धान कर नासा एक एक बात सुनते जाओ बहुत महत्पूर्ण भाव है ये तुम्हारे जीवन को संबल देने वाले भाव हैं आज हम लोग भाशा तो शीख रहे हैं लेकिन भाव की और नहीं बढ़ रहे हैं सिख्षा की पाशाना में भाशा सिखाई जा रही है लेकिन भाव की कमी बोलो है कि नहीं आज बहुत पढ़ा लिखा वेटा है तो वो पिता को देखता है और कहता है आप पिता हैं लेकिन आप मुझे सुझाओ ना दे क्योंकि आपकी सेक्षी की उगता नहीं है बोलो भई आपकी सेक्षी की उगता नहीं है आप पिता जरूर है लेकिन आपके पास कितनी डिग्रियां है क्या सेक्षी की उगता है आप ऐसे पाठ प्रस्ट लड़के हैं जो इस प्रकार की भर्षा बोल रहे हैं अपने पिता से बोल रहे हैं भले ही आप ये दावाद सब्द से जोड़ा जा रहा है सिक्षा से जोड़ा जा रहा है सब्दों के मर्म को समझाया जा रहा है लेकिन भावों से नहीं जोड़ा जा रहा है इसलिए मैं कहता हूँ कि सिक्षा की पाद्शाला का मैं समर्थन कर रहा हूँ क्योंकि सब्द की उंचाई तक सिक्षा की पाद्शाला पहुंचा रही है लेकिन आध्यात्म की पार्शाला भावों के समुद्र से जोड रही है आपको और भावों के समुद्र में डुबकियां लगाने के लिए ये आध्यात्म की पार्शाला दिमर्स कर रही है इसलिए दोनों की जरूरत है दोनों की अवश्यक्ता है हम हमारा परिवार सिख्षा से जुड़े लेकिन संस्कारों से भी जुड़े ये भाव मानी क्या है भाव मानी संस्कार हम चाहे जितने बड़े व्याख्याकार क्यों न हो जाएं लेकिन हिर्दाय में अगर भाव नहीं होगा तो केवल हम पढ़े लिखे हैं जो रामाइन की चौपाईया छंद सोर्था हैं उनको पढ़ेंगे क्योंकि हम में कला है पढ़ने की और हमें वक्तित शक्ती हम पढ़ भी देंगे लेकिन याद रखना केवल सिख्षा लेने से ही ये रामचरत मानस को नहीं कहा जा सकता है क्योंकि ये पुरशाप्त सापेक्ष गरंथ नहीं है ये क्रपा सापेक्ष गरंथ है इसलिए समर्पन करना पड़ेगा इस गरंथ के प्रती तभी इसके मर्म को समझा जा सकता है और बताया जा सकता है समर्पन करना पड़ेगा माता पिता के चर्णों में गुरु जनों के चर्णों में सादू संतों के चर्णों में समर्पन करना पड़ेगा तब कहीं हिर्दै से आशिरवाद मिलेगा और आशिरवाद नहीं मिला तो चाहे जितने मशक्कत करते रहना और बुद्धी का बैयाम करते रहना कोपड़ी का कुछ भी मिलने वाला नहीं है रिजल्ट अंत में जिन्दगी का जीरो बटे जीरो आएगा ये मैं बहुत बहुत बड़ी बात कह रहा इसलिए नहीं नहीं हमें सुईकार करना पड़ेगा आज भाव की बात है भगवान ने कहा कि आप मेरे पिता है किशोरी जी ने कहा आपने विपत्ती में पुत्री सीते पुत्री कह करके कहा है आप मेरे पिता है आपने मुझे पुत्री का तो आप मेरे पिता है ये भाव की बात है इसमें पसु पक्षी वाली बात नहीं है ये मत सोचना कि ये पसु पक्षी वाली बात है कि पसु पक्षियों से इतने प्रभावित होगा इसी ताराम जी नहीं उनके विचारों से बावित हुए हैं इसलिए याद रखना विचार अच्छे होनी चाहिए भगवान ने का मैं अंतिम संस्कार करूंगा अपने हाथ से अंतिम संस्कार पशुपक्षियों का अंतिम संस्कार अगनी संस्कार होता है क्या बता हुआ पशुपक्षियों का तुम्हेरे गाउं में कि किनको जलाते हो बोलो मैं तो कहता हूं कि गव मता अगर शरीर छोड़ जाती हैं तो उनको इस तरह से नहीं फेक देना चाहिए गड़ा गोदना चाहिए उसके अंदर उन्हें समाहित करना चाहिए समझ रहे हो कि नहीं ना जाने कितने प्रकार की छीछा लेदर कुत्ते करते हैं गाओं के वो लोग खीच खीच करके ले जाते हैं कहां कहां क्या क्या मैं तो जब दुर्दसा देखता हूं सडकों पे गाए एक्सिडेंटल गाए पड़ी रहती हैं कितने बाहान रोंते चले जाते हैं साइड में फ अगर मरी पड़ी है तो उसका हंतिम संसकार कम से कम भूम में गड़ा कोद के कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो बोलो भाई इतना भी तुम्हारे पास समय नहीं है मरी हुई गाहे तुमसे भूशा मांग रही है क्या बोलो क्या मांग रही है तुम्हारे खेत में भुशके नुक्सान कर रही है क्या जिसके प्राण ही निकल गए है वो तुम्हारे खेत में जाएगी नुक्सान करने के लिए भूशा खाएगी क्या सिर हिलाएगी तुमको मारने के लिए दोड़ेगी उसके तो प्राण निकल गए लेकिन अगर देख रहे हो तो धुर्दशा नहीं होनी चाहिए गाये को पशु मत मानना गाये पशु संस्कृती में जन्म तो लिये लेकिन वो पशु नहीं है यह हमें मानना पड़ेगा समझना पड़ेगा आज अधम जाती में पैदा तो हुआ है गीध लेकिन भगवान ने का नेनी ऐसा कर्म किया है आपने आप महा भाग हैं सारी दुनिया आपको पक्षी के रूप में देख रही है यह दुनिया का नजरिया हो सकता है लेकिन राम तो आपको अपने पिता के रूप में देख रहा है आप महा भाग हैं आपको बार बार में प्रणाम करता हूँ गद गद हुए बोले प्रभू मैं ही हूँ एह राम गीध राज देखो तुमें करता राम प्रणाम ये राम आपको प्रणाम कर रहा है ये राम का प्रणाम सुईकार करो बोलो वही कर्म कितना स्रेष्ट था कि प्रणाम ने प्रणाम की आरण कांडिये संके दे रहा है अभिरल भक्ति मांग ली भगवार ने का दूँगा निश्चित रूप से दूँगा अभिरल भक्ति मांग भर गीध गयो हरिधाम तहिं की क्रिया जथो चित निश्कर की नीराम तहि की क्रिया जथो चित निश्कर की नीराम ताहि दे कति दा मुदाराम सबरी के आश्रम पगुदारा सबरी के आश्रम में भगवान पहुच गये सबरी कौन है अभी एक अधम पक्षी का उद्धार किया है गीध अधम खग आमस भोगी लेकिन ये तो अधम ते अधम याधम आति नारी अधम ते अधम याधम याधिनारी तिन मह में मति मंद याधारी तिन मह में मति मंद याधारी अधम याधिनारी अधम ते अधम याधम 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 इसने का अधम ते अधम अधम आती यहां तो गीर अधम और यह सबरी कह रही है अधम ते अधम अधम आती तिनमा में मतिमन इसका मतलब यह कि अरंड कांड में बहुत अधम है इसने तो अधम ते अधम अधम आती अच्छा किसकिंदा कांड में कोई अधम नहीं होगा साइज देखो देखता हूँ कोई निकल पर ओओ किसकिंदा कांड में तो अधम ऐसे निकल आए कि सुनके आप आश्चरी करोगे आप कहोगे कैसे उन्होंने तो इतना कह दिया सबरी तो अधम ही कह रही थी इन्होंने तो कह दिया कि मैं तो कुटल भी हूँ और तिदमा मैं मतिमंद मतिमंद कह रही सबरी मैं भी कौन हूँ एक मंद में मोह बस कुटल हरदे अक्या हनमान जी कह रहे हैं इस भरशा को हनमान की बोल रहे हैं एक मंद में मोह बस कुटल हरदे अग्यान लेकिन प्रभू आप गीत को छोड़के आए सबरी को छोड़के आए मुझे छोड़ना मत समझ रहे हो कि नहीं आप गीत को छोड़के चले आए आपने हरी धाम भेजा मुझे हरी धाम नहीं चाहिए आपने सबरी को भी छोड़ दिया वो भी आपके धाम चली गई सबरी भी चली गई ती ना बगवान के धाम का आप छोड़के चले आए सबरी को वो भी हरी धाम चली गई मुझे हरी धाम नहीं जाना है मुझे छोड़ना नहीं जिस तरह से वो अधम, कुटिल और आतिमंद है वैसे मैं भी तो आतिमंद हूँ जबकि उनके समान तो कोई ज्यानी संसार में है ही नहीं हनुमान जी के समान कौन ज्यानी जे हनुमान ज्यान गुन, शागर, जे कपीष्थियों लोक उजागर आप सब प्रार्थना करते हो ना बुद्धीन तन जान के सम्रहु पवन, कुमार, बल बुधि विद्ध्या धेव मोय हरहु कलेश, विकार प्रार्थना करते हो ना हनुमान जी से लेकिन वही हनमान जी की भर्षा बोल रहा हूं क्या भगवान से जम मिले तो क्या करें एक मंद में मोह बस कुट लहर दे अज्ञान पुन प्रभु मोहि विशारियो दीन बंदू भगवान ए दीन बंदू आप मुझे भुला रहे हैं भुलाना नहीं भुलाना नहीं क्योंकि आप हरीधाम भेज करके आए हैं गीद को आप भैकुंत हरीधाम भेज करके आए हैं सबरी को लेकिन मुझे आप बेकुंट मत भेजिए हरी दाम मुझे नहीं जाना है मुझे तो आपके स्री चरणों में जगे चाहिए किस किंदा कांडा गया कुंसा कांडा गया किस किंदा कांडा क्योंकि मैं तो राश बताता चला जा रहा हूँ है ना मर्म बता रहा हूँ रहाश आपके श्री चर्णों में ही मैं रहना चाहता हूँ मुझे आप दूर मत करिये भगवान के चर्णों में गिर पड़ी थी शबरी सबरी परी चर्ण लपटाई भगवान के चर्णों में लिपट गई क्यों जब से गुरु मतंग रिशी ने कहा था सबरी मैं तो जा रहा हूँ लेकिन तू आश्रम मत छोड़ना तो सबरी ने गुर्देट के चर्ण को पकड़ लिया मतंग रिशी ने कहा कि चर्ण कब तक पकड़े रहेगी मेरे प्राण निकलने वाले हैं इसके बाद तो तुझे छोड़ना ही पड़ेगा चर्ण का नहीं नहीं मैं तो प्राण छोड़ूंगी आपके चर्णों यह निश्ठा है सिस्टी निश्ठा गुरू के प्रति है निश्ठा की बाद है जैसे पती प्राण त्याग राओ तो पत्नी कहती है कि अम में जीवित नहीं रहूंगी आपके चर्णों में प्राण त्यागूंगी कोशल्य अमबा भी तो यही कह रही थी लेकिन भरत जी ने गहपद बिनेश्मत हो ऐसे ही तो सबरी मतंग रिशी के चर्णों को पकड़ ली और कहती है कि आप प्राण छोड़ेंगे मैं भी आपके चर्णों में प्राण चोड़ूंगी आपके साथ ही जाओंगी मतंग कहा कि आप कहा जा रहे हैं मैं अपनी कर्म के अनुशार जहां मेरा कर्म मुझे ले जाएगा मैं वहीं जाओंगा ये नहीं कह रहा हूं कि मैं बैकुंठी जा रहा हूं ये तो अभिमान हो जाएगा क्या हो जाएगा अभिमान को मैं नहीं मेरे मैंने जो कर्म किया है कर्म लेकिन सबरी तेरा कर्म तुझे वहीं ले जाएगा जहां जहां पर इस सुड़ की शत्ता है तेरा उतना स्रिष्ट कर्म है मैंने तो ऐसा कोई कर्म नहीं किया कै नहीं गुरु भक्ति कूट कूट करके भरिये तुने जो मेरी सेवा किया है न और सेवा से मैंने इतना आशिडवा दे दिया है तुझे कि तेरा कर्म स्रेष्ट हो गया है क्योंकि सबते सेवक धर्म कठोड़ा लेकिन तुने इतनी सेवा की इतनी सेवा की है कि मैं सेवा से इतना प्रशन हो गया हूँ इतना प्रशन हो गया हूँ कि मैं ये गारंटी के साथ अपने लिये तो मैं ये गारंटी के साथ नहीं कह पा रहा हूँ कि मैं भगवान के धाम जा रहा हूँ लेकिन ये मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ वाशिर बात दे के जा रहा हूँ कि मैं भले ही भगवान के धाम चला जाओं लेकिन भगवान अपना धाम छोड़ करके तेरे पास जरूर आ जाएंगे ये मैं हिर्दय से कह रहा हूँ तेरी सेवा से मैं प्रशन है मैं भले ही भगवान के धाम जा रहा हूँ गुरू का इतना आशिरवाद लिया है कि भगवान को धाम छोड़ करके उसके पास सुयम चलके आना पड़ रहा है अलो प्रमान मिल गया कि नहीं मिल गया ये कितना प्रवल प्रमान है और प्रत्यक्ष प्रमान है इसमें कोई तर्क करने की आवश्शक्ता नहीं बस सबरी तुम आश्रम छोड़ के मत जाना हो सथ हो गया गुरू भचन भगवान को आना पड़ा बस सबरी ने सबरी परी चरण लिपटाई चरण पकड़ लिपट गई भगवान के चरणों में का आज गुर्देप की वानीशत हो गई भगवान ने का भूक लगिये कुछ रखा हो तुखिलाओ बाह कोशिल्यामा ने कहा था दूद रखा है फल रखें जाओ खालो फल गरण करो दूद पियो भगवान राम ने का मैया मुझे भूक नहीं लगिये ना मुझे फल गरण करना है ना दूद पीना एक्छाई नहीं है लेकिन सबरी से कह रहे हैं भगवान कि मुझे भूक लगिये जो रखा हो खिलाओ कंब मूमल फल सुड़ श्यत दिये राम कहा प्रेम सहित प्रभु पाए बारंबार उबखाँ भगवान एक एक फल को सुरस अती इसमें रसका आधिक है क्यों है की नहीं बड़े रसीले हैं इतने रसीले फल तो अयुद्या में नहीं मिथला में नहीं देखो भई इतने रसीले फल इसका संकेती है कि अयुद्या मेरी जनम भूमी है और मिथला मेरी लीला भूमी है सस्राल है ना लेकिन वा भी इतने रसीले फल यानी कोशलिया मा के फलों में भी इतना रस नहीं है और सुनेना मा के फलों में भी इतना रस नहीं है जितना सबरी तेरे फलों में रस है इसलिए सुरस अत दिये राम कहयान बारम बार बगवान बरनन कर रहे हैं प्रेम शहत प्रभुपाए बारम बार बखान बार बार बखान मानी बरनन कर रहे हैं अच्छा बोलो भीया खोज कर रहे हैं सीता मैया की अगर आप बिपत्ती में हैं तो आपको भूँक लगेगी भूख चली जाएगी नीद और भूख दो चली जाती है जब विपत्ती आती है परिवार में तो भूख भी चली जाती है और नीद भी चली जाती है लेकिन प्यारे गीदराजी का प्रमान और शवरी का प्रमान मिलता है कि गत गीद की देख दयान दिको सुद सीए के सोध की जाती रही जीदराजी को देख करके तो सीता जी की सुद्ध भूल गए और यहां सबरी जी के पाश आ करके भी भगवान कहते हैं भूख खुल गई भूख लगी मुझे लाओ कुछ रखें हो खाओ तो प्यारे प्रेम शहत सब डाया है यह नहीं को भूख लगी थी इसलिए क्या करें परेशान ही भूख थि में मोख लगती है तो आपक कुछ भी चीज मिल्याती जल्दी जल्दी शल्दी क्छते बरनन वरनन कुछ नहीं करते हो और कोई पूछे वी कैसे अरे तुम स्वाद के पीछे मर रहे हो हमें भूख लगी थी मत पूछो हम आपत में परसे फिर रहें कौन स्वाद बताए बस पेट भर गिया यहीं बहुत है लिके देते लोग कि नहीं लेकिन नहीं प्रेम सहत प्रवपाए बारं बार बखां इसको कहते हैं भक्ती भक्ती में इतनी बड़ी शक्ती है कि भक्ती जब मिल जाती है दिखाई दे जाती है भक्ती का बातावरन दिखाई दे जाता है प्यारे तो अपने आप कष्ट दूर हो जाता है क्या हो जाता है कष्ट दूर हो जाता है और कष्ट दूर होता है और जो कष्ट है उसके मिटने की संभावना पैदा हो जाती है कि कष्ट अब दूर होगा क्यों वही अब संभावना हमें मिल गई जब तोच लिया हमने अब संभावना है कि ये कष्ट दूर हो जाएगा भगवान ने यहां पर यही संभावना व्यक्त की कि बस अब मैं ऐसी जगे पर आ गया हूँ कि मेरा कष्ट जो है दूर होगा और जिस तरह से हम सीता शोधिकारी में लगे हुए हैं अब उसमें मुझे शफलता मिल जाएगी तब ही सबरीने का पंपास रही जाहुड़ गुड़ाई और तहां होए सुग्रीव मिताई पंपास रही जाहुड़ गुड़ाई बोलो संभावना बन गई की नहीं अब कनफर में सुग्रीव मिताई सुग्रीव से मित्रता हुई उसी समय सीता सोधिकारी की योजना बनने लगी की नहीं कि सीता जी का पता लगाया यह पता सोध तो कर रहे थे प्रभू पता लगाने के लिए निकल पड़े लेकिन पता भी मिल गिया था गीदराजी के द्वारा नात दशानन यह गतिकीनी तहीं खल जनक शुता हर लीनी ले डक्षन दिस गयों गुशाई बिलपत तकुरी की नाई लेकिन समस्या इस बात की जब पता लग गिया तो भगवाट